गुजरात और राजस्थान के लोगों की लंबी मांग अब पूरी होने जा रही है। हरिद्वार में शुरू हो रहे कुंभ मेले में शामिल होकर गंगा स्नान कर सकेंगे। दरअसल अहमदाबाद और हरिद्वार के बीच चलने वाली Yoga Express एक बार फिर से शुरू हो रहा है। ये ट्रेन कुछ बदलाव के साथ चलेगी। ये बदलाव क्या है और ये ट्रेन कब से चलेगी, यह सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि इस तरह की जानकारी वाला वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। पहला बदलाव इसके टाइम टेबल में हुआ है। दूसरा बदलाव यह है कि ये ट्रेन स्पेशल ट्रेन के रूप में चलेगी, जिससे मेल एक्सप्रेस की जगह यह सुपरफास्ट ट्रेन हो जाएगी। तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण बदलाव यह है कि अब ये ट्रेन Yog Nagari ऋषिकेश तक जाएगी और वहीं से रवाना होगी। अब ऋषिकेश जाने के लिए हरिद्वार होकर ट्रेन मिल जाएगी। इसका फ़ायदा यह होगा कि अब हरिद्वार में ट्रेन बदलने की आवश्यकता नहीं होगी। ट्रेन संख्या zero nine zero three one Ahmedabad Yog Nagari Rishikesh yoga special train 11 जनवरी 2021 से प्रतिदिन सुबह दस बजकर पचपन मिनट पर अहमदाबाद से रवाना होगी और अगले दिन बारह बजकर तीस मिनट पर योग नगरी पहुंचेगी। इसी प्रकार ट्रेन संख्या zero nine zero three two Yog Nagari Rishikesh Ahmedabad yoga special train 12 जनवरी से अगले आदेश तक प्रतिदिन दोपहर दो बजकर पचास मिनट पर Yog Nagari ऋषिकेश से रवाना होगी और अगले दिन दोपहर तीन बजकर चालीस मिनट पर अहमदाबाद पहुंचेगी। यह पहली ट्रेन होगी जो गांधीनगर होकर गुजरेगी। इस ट्रेन के बारे में अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। इस ट्रेन के मुख्य स्टेशनों का प्रस्थान समय हम आपको बताने जा रहे हैं। गांधीनगर में ग्यारह बजकर उनचालीस मिनट, मेहसाणा में बारह बजकर पैंतालीस मिनट, पालनपुर में चौदह बजकर दस मिनट, आबू रोड में पंद्रह बजकर पंद्रह मिनट, अजमेर में बीस बजकर पैंतालीस मिनट, जयपुर में तेईस बजकर जीरो मिनट, दिल्ली में पाँच बजकर पाँच मिनट, हरिद्वार में ग्यारह बजकर तेईस मिनट पर यह ट्रेन प्रस्थान करेगी। इस ट्रेन में कुल 24 कोच लगेंगे। यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और यूट्यूब चैनल apna rail को Subscribe करें।